Hello and welcome to yet another vlog Indian girl in Europe. अगर आप लोग मुझे नहीं जानते हैं तो मेरा नाम है Surbhi, चैनल का नाम है Indian Girl in Europe. मैं यूरोप और Germany से रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बनाती हूँ। आज जो है वो मैं Germany के बारे में एक इन्फॉर्मेशन लेके आई हूँ। मैं आपको वही बताऊंगी कि आपको यहाँ पर फ्री बीज, फ्री गिफ्ट कैसे मिल सकते हैं व्हेन यू आर pregnant या ऑलरेडी आपके बेबी जो है आपने बेबी को डिलीवर कर दिया है, बेबी आपके घर आ गया है। प्लस आपके Birthdays पर बहुत सारे Discounts मिलते हैं। इन जनरल बहुत सारे ऐसे स्टोर्स होते हैं जिसमें टिप्स जो मैं आपको बताऊंगी वो यूज़ करके आपको Discounts मिल सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना कुछ टाइम वेस्ट करे। तो जैसा कि आप लोगों को ये दिख रहा है, तो हाँ, आज मैं आप लोगों को कुछ सैम्पल्स जो मेरे पास हैं या फ्रीबीज़ जो हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। उसमें क्या-क्या आया है वो हम अनबॉक्स करेंगे लास्ट में। और ये जो है वो एकदम फ्री है। इसके अलावा मैं और बहुत सारे फ्री बॉक्सेस जो है वो मंगवा सकती थी, पर बिकॉज, uh, मैंने सोचा कि मैं आप लोगों को बता दूंगी, प्लस डिस्क्रिप्शन पे सारी डिटेल्स दे दूंगी, उनकी जो लिंक्स है वो दे दूंगी। तो अगर आपको अप्लाई करना है तो आप खुद ही कर सकते हो, आप रजिस्टर कर सकते हो। तो सबसे पहले हम Birthdays डिस्काउंट पे आते हैं। Germany में एक बात बता देती हूँ आपको, वो सारे Discounts बताने से पहले जो आपको आपके Birthdays पर मिलेंगे। Germany में यहाँ पर एक तो आप विश नहीं कर सकते पहले से किसी को एडवांस में, ये बैड लक माना जाता है, तो कभी भी किसी को पहले से विश मत करना, है ना। जो कि एक कल्चरल शॉक लगा था मुझे, क्योंकि हमारे यहाँ तो हम लोग एडवांस में ही सब लोगों को विश कर देते हैं। मुझे याद है कि मैं अपने फ्रेंड्स वगैरह को 12 बजे से पहले ही कॉल करने लगती थी कि यार मैं सबसे पहले विश करूँ। ये बहुत ही कॉमन है, पर यहाँ मूव करने के बाद ये चीज़ बहुत अ, मतलब एटलीस्ट जर्मन्स को तो आप पहले से विश मत करो। ऑफ कोर्स इंडियंस ये सब चीज़ें नहीं मानते हैं और हम लोगों के लिए इट डजेंट मैटर, आप विश कर सकते हो, पर यहाँ के लोगों को मत करना। तो अब हम आते हैं Discounts के ऊपर, आपको कहाँ कहाँ Discounts मिल सकते हैं। सबसे पहले आते हैं एच एन एम, हाँ ओन एम मतलब जर्मन में। ये जो है ये बहुत ज़्यादा अवेलेबल होता है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हो Germany में। इसमें आपके birthday पर आपको 25% ऑफ मिलेगा। मैंने खुद भी 25% ऑफ लिया है। इनकी जो ऐप है एच एन एम की ऐप में आप Birthdays डाल सकते हो और birthday Discounts आप कुछ भी लोगे उस पर 25% मिलेगा। अगर आपका birthday आने वाला है, ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी क्योंकि आपको 25% फ्लैट जो है वो डिस्काउंट मिल जाएगा, जो जनरली एच एन एम में मिलना डिफ़िकल्ट है। और अगर आपका विंटर में birthday आ रहा है तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि जैकेट्स जो होते हैं वो बहुत महंगे होते हैं और उस पर भी आपको 25% मिल जाएगा। तो that's a very good thing. For example अगर 100 यूरो का जैकेट है तो आपको फ्लैट 25 यूरोज़ का डिस्काउंट मिल जाएगा एंड उसमें आपको बहुत ही अच्छा वुलन जैकेट जो है वो मिल जाएगा। अब हम आते हैं दूसरे ब्रांड की तरफ। दूसरा ब्रांड है नाइकी।
नाइकी जो है वो यहीं का ब्रांड है जिस पे भी आपको 25 परसेंट जो है वो ऑफ मिलेगा अगर आपका birthday है तो तो वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा आपका अगर कोई फेवरेट ब्रांड है, ये तो मुझे पता है दो ब्रांड्स का, आपका कोई फेवरेट ब्रांड है तो आप उनकी जो ऐप है उस पर चेक कर सकते हैं whether they are giving also birthday discounts और नॉट. हो सकता है कि वो ब्रांड भी आपको birthday Discounts देगा, तो आप वो भी चेक कर सकते हो। हो सकता है आपका फेवरेट ब्रांड पे भी आपको 25 परसेंट ट्वेंटी परसेंट जो है वो ऑफ मिल जाए। अब हम जाते हैं कुछ खाने पीने की उस पर। खाने पीने के उस पर तो यार मुझे याद है कि हम जब birthday होता है तो या तो कोई हमें पार्टी देता है या हम किसी को पार्टी देते हैं, राइट। बट what about अगर मैं ये बोलूँ कि आप जहाँ जहाँ जाओ, जो जो जगह मैं आपको बता रही हूँ वहाँ पर आपको फ्रीबीज मिले, या तो आपको ड्रिंक फ्री मिले, केक फ्री मिले या कुकीज़ फ्री मिले, तो आप बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाओगे। ऑफ कोर्स आज तक मैंने ये ट्राई नहीं किया है, पर डॉयचलैंड में मतलब Germany में बहुत सारे लोग ये ट्राई करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो है या सबसे पहली जगह जो है वो है आइकिया। अगर आप आइकिया में जाते हो अपने birthday वाले दिन, आप उनको इन्फॉर्म कर देते हो तो आपको एक जो कुकन है, जो केक है, जो पेस्ट्री वाला जो पीस होता है वो फ्री मिलेगा। तो अगर आप अगली बार अपने birthday पे आइकिया जाओगे तो आप ऑफ कोर्स क्लेम कर सकते हो। I don't know कोई अपने birthday पे आइकिया जाता है या नहीं, अगर आप में से कोई जाता है तो कमेंट करना। ऑफ कोर्स अगर आपकी हॉबी होगी घर को डेकोरेट करना, घर में सब कुछ चेंज करना, नया घर, घर में आइटम्स लाना, तो ऑफ कोर्स आपकी हॉबी होगी, तो आप वहाँ जा सकते हो और आपका जो वो केक है, like a small piece of cake, वो खा सकते हो। The next is Starbucks. Starbucks भी यहाँ पर बहुत ईजिली अवेलेबल होते हैं, एटलीस्ट म्यूनिक में तो बहुत ईजिली अवेलेबल होते हैं। तो नेक्स्ट टाइम जब आप अपने birthday पे स्टारबक्स जाओ या वहाँ से निकलो तो आप अपने लिए फ्री ड्रिंक्स जो है वहाँ से ले सकते हो, लाइक फ्री कॉफ़ी या कोई भी फ्री ड्रिंक जो है वो वहाँ से ले सकते हो। ऐप में आपको पहले से रजिस्टर करना पड़ेगा और उसे दिखा के आपको आपकी फ्री कॉफ़ी मिल जाएगी। I think that's a best idea, क्योंकि हम अपने Birthdays पे कहीं ना कहीं तो रहते हैं, अगर हम Germany में हैं तो कहीं ना कहीं तो घूमते हैं, तो अगर स्टारबक्स पर जाए तो आप ज़रूर अपनी जो एक फ्री ड्रिंक है, कॉफ़ी है, वो ज़रूर लेना और उसके बाद वापस आना और वीडियो में कमेंट करना, लिख देना thank you. Next is McDonald's. McDonald's में भी आपको फ्री मील जो है वो फ्री में मिलेगी। It's amazing thing right. आप कहीं पर घूम रहे हो, मैकडोनल्ड्स पड़ता है और आपका birthday है तो आपको फ्री मील जो है वो मिल जाएगी। तो अब अगली बार अगर आप ऐसे कहीं घूम रहे हो तो आप वहाँ से वो ग्रैब कर सकते हो, अगेन ऐप के थ्रू कर सकते हो आप। देन पिज़्ज़ा हट पे भी आपको जो है वो कुछ मिलता है। I don't know exactly but you will get something in Pizza Hut also, some freebie, तो वहाँ पर भी आप देख लो कि वहाँ पर क्या मिलता है। इसके अलावा सबवे पे आपको फ्री कुकीज़ मिलेगी, तो सबवे पे अगर आप जा रहे हो, कुछ खा रहे हो, तो आप अपना जो फ्री कुकीज़ है वो क्लेम करना मत भूलना। एक और क्रिस्टी क्रीम जो कि डोनट शॉप है, डोनट शॉप से आपको एक फ्री डोनट मिलेगा, तो वो भी आप ले सकते हो अगर आप ऐसे ही घूम रहे हो। लाइक हमारे घर के पास ही है, तो नेक्स्ट birthday पे अगर मैं यहाँ रहूँगी तो मैं ये सब फ्री भी जो है वो क्लेम करूँगी। तो ये तो हुई सारी खाने पीने के लिए। अगर आपको कुछ फ्री फ्री चाहिए प्लस ब्रांड्स में अगर चाहिए तो ट्वेंटी टू से ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसके अलावा जो मुझे पता है वो एक्वा पार्क, एक्वा पार्क जो है उसमें आपको फ्री एंट्री मिलेगी और अगर आपके साथ बच्चे हैं तो उनको भी फ्री एंट्री मिलेगी आपके birthday पर, तो ये बहुत अच्छी बात है। तो आप अपना birthday अच्छे से एंजॉय कर सकते हो। तो aqua park is also one place where you get free entry. Then the another thing is Phantasialand, यहाँ पर भी आपको फ्री एंट्री मिलेगी। ये भी बहुत ही सुंदर जगह है देखने के लिए, तो you can go there also. अपने birthday पे जा सकते हो और फ्री एंट्री जो है वो क्लेम कर सकते हो। अब ये birthday वाला सेक्शन हो गया। इसके अलावा अगर आपको कोई पता है जहाँ पर Discounts मिलते हैं ब्रांड्स पे तो आप कमेंट करना। Of course I wanted to know कि अगर आपने कहीं से Discounts ऑलरेडी अवेल किया है या नहीं। अब हम आते हैं आफ्टर प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आपको क्या-क्या फ्री चीज़ें मिलेगी। यहाँ पर एक तो मैंने देखा, बिकॉज हम जब न्यू मदर बनते हैं तो यहाँ पर इतने सारे ब्रांड्स होते हैं कि हमें पता नहीं रहता है कि कौन सा चीज़ जो है वो अच्छी है, कौन सी चीज़ अच्छी नहीं है, कौन सा ब्रांड जो है वो अच्छा है। क्योंकि कुछ ब्रांड्स जो होते हैं वो थोड़े अफोर्डेबल होते हैं, कुछ एक्सपेंसिव होते हैं, कुछ मीडियम रेंज में होते हैं। तो एग्जैक्टली पता नहीं चलता यार कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है। जब आप खुद से उसे यूज़ करते हो तब आपको पता चलता है। लाइक पहले आपने यूज़ किया, आपको अच्छा नहीं लगा, फिर आपने दूसरा प्रोडक्ट खरीदा, उससे आप ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मनी जो है वो वेस्ट कर देते हो। तो सबसे अच्छी बात मुझे ये फ्रीबीज़ की ये लगी कि इसमें एक तो ये लोग अपने सैम्पल्स को एडवर्टाइज़ कर देते हैं, क्योंकि मोस्टली इसके अंदर सैम्पल्स होते हैं। तो ये दो बॉक्सेस मेरे पास हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे ब्रांड्स जो हैं वो आपको फ्रीबीज़ देते हैं, जिसके बारे में मैं आपको बताऊंगी और ये कहाँ से मिले वो भी मैं आपको बताऊंगी। इसमें आपको एक तो वो लोग एडवर्टाइजमेंट कर देते हैं, प्लस आपको भी पता चल जाता है यार ये वाला जो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है ये मेरे यूज़ का है या नहीं है। अदर देन आप भाग रहे हो, देख रहे हो कौन सा ख़रीदना है कौन सा नहीं ख़रीदना है। तो मुझे ये बहुत अच्छी बात लगी। दूसरी बात ये थी कि जब हम लोगों ने अपनी मतलब तारा के लिए सामान ख़रीदने गए थे तो हम बहुत बल्क में सामान लेके आए थे, अराउंड हंड्रेड यूरोज़ का बेबी का और सारा कुछ सामान जो भी जो भी चाहिए था, जो हमें हिबामा ने बताया था। उस केस में अगर आपको डिस्काउंट मिल जाता है ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव परसेंट तो ये बहुत अच्छी बात होती है, राइट। तो डीएम और रोज़मान करके यहाँ पर प्लस म्यूलर करके शॉप्स हैं यहाँ पर जो कि ये सारे प्रोडक्ट्स देता है। तो अदर देन बेबी प्रोडक्ट आपके कॉस्मेटिक्स प्रोडक्ट हो गए, देन बहुत सारी चीज़ें होती हैं ऑफ कोर्स उस उस पर्टिकुलर मार्केट में। It's it's a very good market तीनों ही। तो वहाँ पर अगर आपको 20 से 25 परसेंट ऑफ लेना है तो आप इनकी ऐप डाउनलोड कर सकते हो और इनकी ऐप में बहुत सारे कूपन्स होते हैं। जनरली कूपन्स में आ, मैं मेरे को मिला था जैसे रोज़मान में सब पे टेन परसेंट ऑफ, डीएम में बहुत सारे प्रोडक्ट्स पे ट्वेंटी परसेंट ऑफ, कुछ प्रोडक्ट्स पे ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ। उस टाइम पे मुझे पता नहीं था, बट आप आप सोचो अगर हंड्रेड यूरोज़ पे मुझे ट्वेंटी परसेंट ऑफ मिल जाता, टेन परसेंट ऑफ भी मिल जाता तो मुझे डिस्काउंट मिल जाता, जो मुझे पता नहीं था। पर इनकी ऐप में बहुत सारे कूपन्स होते हैं जो आप एक्टिवेट कर सकते हो और जब आप ख़रीद लो सारा सामान तो उनका जो काउंटर होता है जहाँ पर आप बिलिंग करवाते हो, बिलिंग काउंटर, वहाँ पर उनको आप अपनी ऐप में अपना वो जो बारकोड है, मतलब जो कस्टमर बारकोड है वो दिखा सकते हो और आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। ये हो गई रोज़मान, म्यूलर एंड डीएम की बात। तो आप अपनी ऐप पहले डाउनलोड कर लो और उसको देखो, ब्राउज़ करो कि वहाँ पर क्या-क्या चीज़ें अवेलेबल है, आप क्या ख़रीदते हो, उस पर कुछ ऑफ है या नहीं। दूसरी बात, उन्हीं की ऐप पे जैसे ये जो है ये रोज़मान का है और ये जो है ये डीएम का है। उन्हीं के ऐप में व्हेन यू बिकम लाइक आप pregnant हो तो प्रेगनेंसी के टाइम पे कुछ बॉक्सेस होते हैं एंड प्रेगनेंसी के बाद कुछ बॉक्सेस होते हैं। ये दोनों जो हैं ये बेबी बॉक्स हैं, तो मैंने बेबी बॉक्स क्लेम करे हैं, उस टाइम पे मैंने नहीं किया था। तो रोज़मान का एंड डीएम का, तो उसमें भी आपको क्या करना है, आपको ऐप पे जाना है और उसमें आप देख सकते हो ग्रेटिस बेबी बॉक्स करके, बेबी वेल्ट ऐसा करके आपको दिखेगा, वो आप एक्टिवेट कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम जब भी आप रोज़मान या डीएम पे जाओ तो आप वो दिखा सकते हो और अपना फ्री गिफ्ट ले सकते हो। बहुत ही सिंपल है, आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस वो आपको अपने मोबाइल ऐप में एक्टिवेट करके जाना है, उन्हें दिखाना है और आप ये ले सकते हो। ये तीनों चीज़ें, इसके ये हो गई रोज़मान की बात, ये हो गई डीएम की बात। इसके अलावा जो म्यूलर है, म्यूलर में भी उनका बेबी बॉक्स है जो कि आपको फ्री मिलेगा। अगेन आपको उनकी ऐप पे जाना पड़ेगा। देन कॉफलैंड है, Kaufland also give a very good gift box, तो वो भी आप ले सकते हो इफ़ यू वांट टू. सारी ही जो लिंक्स है वो मैं आपको इस डिस्क्रिप्शन पे डाल दूंगी ताकि आपको पता रहे कि किस लिंक से आप वहाँ पर जा सकते हो और रजिस्टर कर सकते हो। देन कुछ ऑनलाइन भी आप रजिस्टर कर सकते हो जिसमें बॉक्सेस जो हैं या फ्रीबीज़ जो हैं वो आपके घर आ जाते हैं। जैसे पैम्पर, पैम्पर आपने सुना होगा, तो पैम्पर के फ्रीबीज़ आते हैं, हिप के फ्रीबीज़ आते हैं, लेमैंगो करके एक ब्रांड है उसके भी आपको एक बॉक्स आएगा लाइक बेबी बॉक्स करके, तो वो वो भी आप क्लेम कर सकते हो, रजिस्टर करके उसको क्लेम कर सकते हो and then you will get that also. तो ये सारी जो है मेरी इन्फॉर्मेशन के हिसाब से, प्लस मैंने भी इनकी ऐप थोड़ा सा देखा और पता चला हाँ हाँ ये है, ये दो तो मैं लेके आ गई, बाकी म्यूलर वगैरह से मैं लेके नहीं आई बिकॉज आई थॉट कि यार ये सब चीज़ें मैं कहाँ रखूँगी। अब तो मैंने ऑलरेडी अपनी खुद की रिसर्च कर ली है कि क्या प्रोडक्ट्स अच्छे हैं, कौन से प्रोडक्ट अच्छे नहीं हैं। पर चलो अब हम अपनी लास्ट स्टेज पे आते हैं जब हम ये दोनों बॉक्सेस खोलते हैं। और अगर मैं नेक्स्ट टाइम कोई सा और फ्री भी लेके आती हूँ या मुझे बॉक्स मिलता है तो अगर आप उस पर भी वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आप नीचे कमेंट करना। तो लेट्स स्टार्ट अनबॉक्सिंग। बहुत ही अच्छा एक तो बैग है, बैग ही काम आ जाएगा। प्रोडक्ट्स जो भी हों अंदर, तो मेरे जैसे हम ट्रैवल करते रहते हैं, हमें कुछ कुछ सामान रखना होता है, बच्चे का ही बहुत सारा सामान रखना होता है, आ, कहीं हम जाते हैं तो हम बहुत सारी चीज़ें रखते हैं, तो उसके लिए मुझे लगता है ये बहुत अच्छा है बच्चे के लिए कि आप बच्चे का सारा सामान इस पर रख सकते हो, और अगर उसका नहीं रखना तो अपना तो रख ही सकते हो। तो ये ऐसा है, ये बेबी बेल्ट, ये रोज़मान का है बेबी बेल्ट करके। ये लाइक ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वाला किट है। इसमें आफ्टर प्रेगनेंसी लाइक बेबी जब अराइव हो जाता है उसके बाद भी एक बॉक्स आता है, आप वो भी जो है वो क्लेम कर सकते हो। इसको मैं यहाँ पर रख देती हूँ। तो इसमें जैसे ये है, मैं आपके सामने ये ओपन कर रही हूँ, मुझे नहीं पता ये इसमें क्या है। एक डायपर, ये डायपर है पैम्पर का, तो इसके अंदर डायपर है। ये मैं यूज़ करके देखूँगी वेदर, और ये ना टू से फाइव के जी का है, तो मतलब एकदम न्यू बॉर्न के लिए है, तो आप पहले ही इसको क्लेम कर दो अगर आपको करना है तो। इसके अलावा इसमें है ये, ये मॉम्स के लिए है, ये वाइप्स हैं हिप का, हिप भी जो अच्छा ब्रांड है, यहाँ पर मैं काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स यूज़ कर रही हूँ, मुझे अच्छा लगता है। उसके अलावा एक बहुत ही सुंदर से सॉक्स हैं जो कि बहुत ही अच्छा मटेरियल लग रहा है, ऑर्गेनिक है, तो ये जो है वो सॉक्स है। And then you get the massage oil, क्योंकि मैंने आपको बोला कि ये जो है ये बिफोर लाइक ड्यूरिंग प्रेगनेंसी वाला किट है, तो ये मसाज ऑयल है। ये मैंने यूज़ किया है बायो का, बायो ऑयल करके, ये वेलेडा का है। वेलेडा जो है वो भी अच्छा ब्रांड है, पर मैंने बायो ऑयल का यूज़ किया था, जो कि बेसिकली जब आप pregnant होते हो तो आप अपने टमी में लगा सकते हो, उसके बाद उसमें स्क्रैच मार्क नहीं आते। मैंने बायो ऑयल यूज़ किया था और मुझे एक भी स्ट्रेच मार्क नहीं आया, टच वुड। तो you can also use such type of oils. वो और ये इसका सेम ही प्राइस था, बट हाँ आप सैंपल ले सकते हो, एक बार यूज़ कर सकते हो, अगर आपको अच्छा लगे तो आप वेलेडा खरीद सकते हो, if not then bio oil तो जो है वो मैं आपको प्रेफर करूँगी लेना। इसके अलावा ये है बच्चों के लिए छोटी सी क्रीम, तो ये चेहरे के लिए क्रीम है, गेजिस्ट क्रीम है, तो ये भी आपके यूज़ करने के लिए। तो ये मैं अब तारा को लगा के देखूँगी, क्योंकि अभी जो है वो मैं हिप की यूज़ कर रही हूँ और वो बहुत ही अच्छा उसको सूट कर रही है। बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है बट अच्छी सूट कर रही है। अब मैं ये वाला सेबा मैट करके ब्रांड है, जो कि भी अच्छा ब्रांड है, उसमें हम यूज़ करके देखेंगे।
इसके अलावा एज जर्मन बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स दे देते हैं, बहुत सारे बुक्स दे देते हैं। इसमें बहुत सारे बुक्स हैं जिसमें आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन है बिफोर प्रेगनेंसी, आफ्टर प्रेगनेंसी, तो वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो इस बॉक्स में ये सारी चीज़ें हैं। अब हम नेक्स्ट बॉक्स देखते हैं। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं दूसरा बॉक्स जो कि बहुत ही सुंदर है। इसमें हाथी, बंदर, छिपकली, तोता, मैना, बहुत सारी चीज़ें बनी है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है ग्रीन कलर का। इस कलर से बच्चे अट्रैक्ट भी बहुत होते हैं, जो मैंने तारा का देखा तो ये बहुत ही अच्छा बॉक्स है, प्लस बहुत ही ईजिली आप कहीं पर भी ले जा सकते हो। और ये जो है ये डीएम का है, सो डीएम से आप क्लेम कर सकते हो उनकी ऐप के through. You can see that this one. So this is also very beautiful box. तो सबसे पहले जो है वो ये है जो कि पैसिफायर है। तारा जो है वो पैसिफायर यूज़ कर रही है। ये एन यू के ब्रांड का पैसिफायर है, पर तारा के लिए हम लोगों ने जो लिया था वो फ़िलिप का था और फ़िलिप्स का ही सबसे अच्छे होते हैं और उसको मतलब she is enjoying a lot pacifier. तो ये वाला वी ट्राइड इट बट उसको इतना अच्छा नहीं लगा। So how does pacifier looks वो भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि शायद इंडिया में इतना यूज़ नहीं करते हैं। तो this is how this pacifier looks. इसके अलावा इसमें अगेन वेट वाइप्स हैं जो कि हमें यूज़ करने होते हैं बहुत बार। So this is the wet wipes. इसमें भी बहुत सारी बुक्स हैं जो कि ऑफ कोर्स बहुत सारे प्रोडक्ट्स के एडवर्टाइजमेंट हैं, प्लस कुछ आपकी इंफॉर्मेशंस के लिए कुछ कुछ चीज़ें हैं। Okay, this is the cap. So cap is also there, but ये बहुत ही छोटे बच्चे के लिए, अब तारा बड़ी हो गई है, मैंने बहुत बाद में लिया है क्योंकि मुझे पता नहीं था, मेरी फ्रेंड ने बताया। ये है बॉडी लोशन, ये सेबामेड का है, उसमें जो है वो क्रीम आई है चेहरे वाली और ये जो है वो बॉडी लोशन आया है। इसके अलावा इसमें शैम्पू या फिर आप जो बादिंग लोशन होता है, बात करने के लिए जो लोशन होता है वो, तो वो भी मैं अभी हिप का यूज़ कर रही हूँ। ये जो ब्रांड है पेनाटेन, ये थोड़ा सा महंगा ब्रांड है शायद, और हिप का जो है वो बहुत उसको सूट कर रहा है, तो मैं एक बार ये भी देखूँगी, ठीक है। देन ब्यूप्शन, ब्यूप्शन ये बॉडी मिल्क है, ये भी अच्छा ब्रांड है यहाँ पर, तो ये भी मैं ट्राई करूँगी कि कैसा है इसके लिए। ये वॉशिंग जेल है फॉर चेहरे के लिए प्लस बालों के लिए, लाइक स्किन के लिए एंड बालों के लिए, जो कि है सेबामेड का। I I don't know what it is, it is spoon Reiniger, I think cleaning के लिए लोशन है ये। मैंने अभी तक इसे यूज़ नहीं किया तो मुझे पता नहीं है, पर इसके आई थिंक क्लीनिंग के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, जैसे पैसिफायर हो गया, इसकी जो बॉटल्स हो गई उन सब के लिए, तो उसके लिए है। तो देखते हैं इसका क्या यूज़ है। जो फ्रॉश करके ब्रांड है वो है। अगेन हिप का डायपर है, ये देखिए, एक हिप हिप का डायपर है यूज़ करने के लिए। तो ये जो दोनों ब्रांड्स थे जो मैंने आपको बताए, लाइक रोज़मान एंड डीएम से ये दोनों बॉक्स मुझे मिले। म्यूलर का भी मैं क्लेम करा है पर मैं लेके नहीं आई, उनका भी ऐसा ही होगा। आप क्लेम कर सकते हो अगर आपको भी टेस्ट करने हैं बहुत सारे product and you don't know कि कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है। जैसे हिप का यहाँ पर डायपर दिया है इन लोगों ने, हम लोगों ने हिप का ही पहले यूज़ किया था but we don't like it so much. Tara को थोड़े रैशेज़ हो रहे थे, then we tried it baby love. Baby love जो है वो रोज़मान का खुद का ब्रांड है, इवन डीएम का भी खुद का ब्रांड है, वो वाले डायपर्स ज़्यादा उसको सूट कर रहे हैं देन हिप और पैम्पर्स, तो इसलिए हम लोग वो यूज़ कर रहे हैं। एंड डेली वेयर के लिए I think it's good also, like prices भी सही हैं उसके एंड गुड ऑल्सो। थोड़ी सी मैंने सोचा इन्फॉर्मेशन भी आपसे शेयर कर दूं। बाकी ये था सब सब कुछ जो मुझे आपको बताना था। If if you want to avail such kind of discounts on your birthdays, if you are pregnant and you want to claim your boxes like baby box या pregnancy box, तो आप ये सब क्लेम कर सकते हैं। बाकी जितना भी मुझे पता था एंड लिंक्स वगैरह और नाम वगैरह जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दूँगी, ताकि अगर आपको क्लेम करना है तो आपको इधर उधर भागना ना पड़े and you can just directly claim it. आपके अगर फ्रेंड्स फैमिली में से अगर कोई Germany में है और उनको भी आप ये बहुत ही अच्छी बात बताना चाहते हैं, लाइक फ्री की चीज़ें किसे पसंद नहीं है, फ्री का डिस्काउंट किसे पसंद नहीं है, तो आप उनको ये वीडियो जो है वो शेयर कर सकते हो। बाकी मैं रील्स वगैरह, छोटी छोटी रील्स जो है वो बनाती रहती हूँ इंस्टाग्राम पे, तो आप इंस्टाग्राम पे जाओ, फॉलो करो, उसमें भी आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस मुझसे मिलती रहेगी। बाकी हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करो। बाकी आप लोगों से एक बहुत ही छोटी सी विनती है कि लाइक शेयर सब्सक्राइब करे बिना मत जाना। बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग होता है अगर आप सब्सक्राइब करके जाते हो तो, तो वो करे बिना मत जाना। और बाकी नेक्स्ट वीडियो जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग वन है वो उस पर मिलते हैं। Bye bye, take care.